आदाब, thestraightline में आप सबका स्वागत है। आज हम CRPF 160 बटालियन में आए हुए हैं और हमारे साथ हैं DIG CRPF Jammu range. इनसे हम बात करेंगे कि आज के इवेंट के बारे में। आ, सर, आपका स्वागत है thestraightline में।
धन्यवाद। जैसा कि आज के कार्यक्रम में आप देखें कि जैसा कि पूरा देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और उसी के क्रम में पूरा देश विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल हो रहा है, जिससे आज़ादी के जो हमारे सुरमे थे, जो उन्होंने योगदान दिया था, उनके योगदान को याद किया जाए और आने वाली पीढ़ी को एक प्रेरणा मिले कि देश की आज़ादी के लिए या देश की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए कैसे कैसे लोगों ने अपने बलिदान दिए हैं। हमारा भी ये दायित्व तो बनता है कि हम जितना भी कर सकते हैं अपने देश की एकता और अखंडता के लिए कार्य करते रहें। कई बार क्या होता है कि लोगों के मन में तो सबके होता है कि हम अपने देश की एकता और अखंडता को बनाए रखें और उसको सिंबॉलिक करने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए भी आवश्यकता पड़ती है जिससे उससे लोग प्रेरित हो सकें। तो उसी क्रम में ये आज़ादी का अमृत महोत्सव के कार्यक्रम मनाने के क्रम में ये कार्यक्रम हो रहा है। जहाँ तक साइकिल रैली की बात है, इसके पहले भी हमारा एक साइकिल रैली बृहद रूप में हुआ था, जिसमें पूरे भारतवर्ष यानी भारतवर्ष के चारों दिशाओं से साइकिल रैली चली थी और वो जाके कल्मिनेट हुई थी दो अक्टूबर को राजघाट पर, महात्मा बापूजी के समाधि पर। और उसके पश्चात भी हमारी एक साइकिल रैली आज की डेट में केवड़िया पहुंची हुई है और न केवल सीआरपीएफ बल्कि देश के और भी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन जैसे एनएसजी कार रैली करी है। उसी क्रम में क्योंकि हम सभी केवड़िया नहीं पहुंचे हैं, तो यह है कि हर जगह पे खास करके जम्मू के लोग, और जम्मू का तो एक इतिहास रहा है योगदान का और खास करके देश की एकता और अखंडता के लिए बलिदानों का इतिहास रहा है यहाँ पर। तो इसी क्रम में हम लोग जम्मू के लोगों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के ये कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं।
तो जिस तरीके से साइकिल रैली निकाली जा रही है और ख़ासतौर पे आपके सारे जवान जो हैं इस साइकिल रैली में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो एक अलग सा एक इवेंट है इनके लिए भी, because इनका काम जिस तरीके से जम्मू कश्मीर में देखा जाए तो एक अलग किस्म का काम है। क्या आप लगता है कि ऐसी रैली जो है हर सूबे से, हर डिस्ट्रिक्ट से, जम्मू कश्मीर से, जम्मू कश्मीर के हर सूबे से निकले और ख़ास तौर पर जो एक पीपल फ्रेंडली एक जो कनेक्ट बनता है वो हर जगह बने?
बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि अगर आप मनुष्य का जीवन देखिए तो उसमें केवल जैसे जैसा कि आपने बताया कि हम लोग बेसिकली सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, हमारा काम है देश की सुरक्षा को कायम करना। लेकिन आपको मैं बताऊं कि कोई भी व्यक्ति अकेला समाज से अलग थलग नहीं हो सकता है। अगर वो जहां पर हम लोग एक बार एक तरफ सिक्योरिटी फोर्सेस के सदस्य हैं तो दूसरी तरफ हम एक खिलाड़ी भी हैं, तीसरी तरफ हम इस समाज के एक महत्वपूर्ण अंग हैं। कोई हमारे यहाँ कलाकार भी होगा, कल्चरल एक्टिविटीज में भी पार्टिसिपेट करता है और जीवन तभी सफल होता है कि आप जिंदगी के हर क्षण को बढ़िया से जिएं। तो ये आज का जो हमारा कार्यक्रम है एक सिंबॉलिक है और खास करके जम्मू की जनता से एक तालमेल अच्छा रहे और एक हम एक दूसरे से प्रेरणा लेते रहें, उस क्रम में ये कार्यक्रम हम आयोजित कर रहे हैं। और मुझे उम्मीद है इसको देख करके यहाँ के जो युवा हैं और अन्य और तमाम लोग हैं, वो वैसे ही जैसा कि मैंने बताया कि जम्मू के लोग देशभक्त हैं, उसमें कहीं पे सवाल ही नहीं उठता, वो उस पर नेतृत्व करते हैं, लेकिन इसको देख करके उनको लगेगा कि लोग उनके साथ हैं और आगे और बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेंगे।
जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए इस Rashtriya Ekta Diwas के ऊपर आपका मैसेज, कोई स्पेशल मैसेज पूरे, क्योंकि वैली जिस तरीके से बिहेव करती है तो उन नौजवानों के लिए भी कि आने वाले वक्त में उनको जो है जहाँ वहाँ पे जो जिस तरीके की वायलेंस वगैरह होती है वो ख़त्म हो जाए और इसी तरीके से वहाँ पे भी जो है खुशहाल रैलियाँ निकले।
देखिए, हमारा देश इतना बड़ा है, वन पॉइंट थ्री अरब के लोग हैं, तो तमाम विचारधारा के लोग होंगे और हमारे देश की ब्यूटी ये है कि विभिन्न विचारधाराओं के लोग आकर के और देश को एकता में अखंड, मतलब एकता में अखंडता, sorry, unity in diversity provide करते हैं। यस, कुछ इश्यूज रहे हैं जहां पर कि उनके आ, मसले रहे हैं, उस पर विचार हुआ है और भारत सरकार पूरा प्रयास कर रहा है। अगर आप हमसे बात करेंगे तो क्योंकि सुरक्षा हम लोगों का प्रमुख मुद्दा है और इस मामले में हमारी फोर्सेस बहुत ही चुस्ती और मुस्तैदी के साथ काम कर रही और पिछले आप दो तीन साल में देखे हैं अगर तो आमूलचूल परिवर्तन हुआ है और मुझे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में पूरा भारत, चाहे वो कश्मीर हो, कन्याकुमारी हो या कच्छ या अरुणाचल प्रदेश हो, सारे एक सूत्र में एक प्रोग्राम लेकर के आगे बढ़ेंगे और निश्चित रूप से हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में हमारा देश दुनिया का नंबर वन देश बनेगा।
नंबर वन देश। और ये थे हमारे साथ डीआईजी सीआरपीएफ, जिनने क्लियर अल्फाजों में ये बात कही कि आने वाले वक्त में जो है हमारा देश फलेगा फूलेगा और ख़ास तौर पे जितने भी यहाँ पे अभी मज़हब हैं, जितने भी यहाँ लोग रहते हैं, वो एकता से अखंडता से रहेंगे और ख़ास तौर पे भारत देश को जो है एकत्र रखेंगे। आप दीजिए इजाज़त, ये इवेंट आप तक पहुँचाने के लिए हम अभी 160 बटालियन में आए हुए हैं और आगे भी ऐसी ही इवेंट जो है आपको दिखाते रहेंगे। जुड़ते रहें thestraightline के साथ।